हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपके सामने Gourav Miglani. हम Study कर रहे हैं इलेवेंथ क्लास की Business Studies, हमारा चैप्टर जो अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं that is wholesale trade. तो इस चैप्टर में हमें सबसे पहले क्या Study करना होगा कि wholesale trade का क्या Meaning है, इसी के साथ साथ wholesaler कौन होता है इसका Meaning भी हमें पता चल जाएगा। इसके बाद हम wholesale trade या wholesaler के कुछ Features डिस्कस करेंगे। ये Features आप ध्यान से देखिएगा, आप इन Features को wholesale trade के Features या wholesaler के Features भी कह सकते हैं। इसके बाद हम ये देखेंगे कि जो wholesaler होता है वो क्या-क्या फैसिलिटीज या क्या-क्या यूटिलिटी या क्या-क्या बेनिफिट्स अवेलेबल कराता है, किस-किस को, या तो मैन्युफैक्चरर को या रिटेलर को या सोसाइटी को। तीन टाइप के हम बेनिफिट्स इसके देखेंगे, किसके, wholesaler के। तो सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं कि wholesale trade का क्या Meaning है। सिंपल सी बात है कि जब भी किसी फैक्ट्री के अंदर प्रोडक्शन होता है या जो भी मैन्युफैक्चरर होता है, मैन्युफैक्चरर या प्रोड्यूसर सीधा ही कंज्यूमर तक प्रोडक्ट नहीं सेल कर पाता, तो किसकी हेल्प से करता है? ये जो फैक्ट्री वाला बंदा है, ये जो फैक्ट्री वाला पर्सन है, अगर कस्टमर तक पहुंचना चाहता है तो उसको wholesaler की हेल्प लेनी होती है। ये wholesaler क्या करेगा, इससे काफी ज्यादा क्वांटिटी के अंदर प्रोडक्ट खरीद लेता है, काफी सारी क्वांटिटी में प्रोडक्ट खरीद लेता है। Wholesaler आगे किसको प्रोडक्ट सेल करता है, रिटेलर को, और रिटेलर आगे किसको सेल करता है, कंज्यूमर को। को तो कहा जाए तो अगर ये मिडल मैन है तो गलत नहीं होगा, क्योंकि wholesaler क्या कर रहा है, मैन्युफैक्चरर और रिटेलर के बीच में एक कड़ी का काम कर रहा है, मिडल मैन का काम कर रहा है। अब क्योंकि ये काफी सारी क्वांटिटी में प्रोडक्ट खरीदता है और थोड़ी-थोड़ी क्वांटिटी में आगे सेल करता है, इसीलिए हम इस टाइप की ट्रेडिंग को बोलते हैं wholesale trade. आप जैसे कुरकुरे की एजेंसी पे चले जाओ, वहां पर आपको गोडाउन के अंदर काफी सारा माल भरा हुआ मिल जाएगा। छोटे-छोटे दुकानदार क्या करते हैं, उस गोडाउन में से उस wholesaler से प्रोडक्ट खरीद के जाते हैं। या चीनी के गोडाउन में देख लो, चीनी का कोई wholesaler है, उसके गोडाउन में बहुत सारी चीनी भरी हुई होगी, काफी सारी बोरियां रखी होंगी। छोटे-छोटे दुकानदार क्या करते हैं, एक बोरी दो बोरी उस wholesaler से लेके जाते हैं। तो जो थोड़ी-थोड़ी क्वांटिटी खरीदते हैं वो तो रिटेलर हैं, और जिसने काफी सारी क्वांटिटी अपने गोडाउन में स्टोर करके रखी हुई है वो कौन है, wholesaler है। और जो चीनी को बनाता है या कुरकुरे को मैन्युफैक्चरर करता है वो कौन है, प्रोड्यूसर है या वो मैन्युफैक्चरर है। बट हम क्या Study कर रहे हैं, wholesale trade. तो wholesale trade के अंदर क्या हो रहा है, हम डिफरेंट डिफरेंट मैन्युफैक्चरर से काफी सारी क्वांटिटी के अंदर प्रोडक्ट उठाते हैं और आगे थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में रिटेलर को सेल करते हैं। That is wholesale trade.
जो पर्सन इस टाइप की ट्रेडिंग को कर रहा होगा, जो wholesaler होगा, वही तो wholesale trade करेगा। मतलब जो पर्सन ये एक्टिविटी करता है ना, काफी सारी क्वांटिटी उठाना और थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी रिटेलर्स को देना, वो पर्सन को हम क्या बोलेंगे? उस पर्सन को हम बोलते हैं wholesaler. कौन? Wholesaler. अब हम बात करते हैं कि इस टाइप के wholesaler के या wholesale trade की क्या Features हैं। Features के अंदर मैं पहला फीचर आपको बता चुका हूं, wholesaler काफी ज्यादा क्वांटिटी के अंदर प्रोडक्ट परचेज करता है और थोड़ी-थोड़ी क्वांटिटी में किसको देता है? रिटेलर को देता है। ये हमारा पहला फीचर है। दूसरा जो फीचर क्या है, wholesaler कुछ स्पेशल प्रोडक्ट में ही Business करता है। रिटेलर को देखो, छोटे से दुकानदार को देखो तो उसके, उसके पास तो छोटी-छोटी चीजें काफी सारी क्वांटिटी में पड़ी होंगी, काफी सारी चीजें रखी होंगी। छोटे से शॉपकीपर के पास जाओ, 100-200 आइटम्स आपको देखने को मिल जाएंगी। बट एक wholesaler के गोडाउन में चले जाओ, आपके पास 4-5 आइटम्स या कुछ स्पेसिफिक आइटम्स ही आपको देखने को मिलने वाली हैं। आगे ये wholesaler रिटेलर्स को कुछ-कुछ क्वांटिटीज ही सेल करता है। आगे ये बेसिकली कैश में परचेज करता है बट क्रेडिट में सेल करता है। मतलब wholesaler को जब भी इससे खरीदना होता है ये क्या करेगा, ये इसको कैश पेमेंट करने वाला है, जबकि रिटेलर को ये क्रेडिट में सेल करता है। क्योंकि रिटेलर के पास कैश अवेलेबल नहीं होता, इसलिए रिटेलर क्या करता है, बाद में इसको पेमेंट करता रहता है। आगे बात आती है जो हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि ये दोनों के बीच में मिडल मैन का काम करता है। फिर wholesaler के पास काफी सारी एजेंट भी होते हैं, ब्रोकर्स भी होते हैं जो आगे मार्केटिंग का काम भी करते हैं। इसके पास काफी सारे एजेंट भी होते हैं जो रिटेलर्स के पास घूमते रहते हैं, जो इसके लिए मार्केटिंग का काम करते हैं। आगे बात आती है कि Wholesale का काम करने के लिए काफी सारी कैपिटल की रिक्वायरमेंट होती है। ये एडवर्टाइजमेंट के मॉडर्न मेथड फॉलो करता है। डेकोरेशन के ऊपर ज्यादा पैसे खर्च नहीं करने वाला। आप कभी भी wholesaler की शॉप पे चले जाना, इसके पास ज्यादा काउंटर या कुछ स्पेशल डेकोरेशन नहीं मिलने वाली है। फिर ये गोडाउन में तो काफी सारी क्वांटिटी रखता है, पर ऑफिस में अपनी शॉप पे सिर्फ सैंपल ही रखता है। फिर आगे बात आती है कि ये एडवांस पेमेंट करता है किसको, यहां पे, और जबकि यहां पर इससे एडवांस पेमेंट नहीं लेता। रिटेलर से कभी भी एडवांस पेमेंट नहीं लेता। रिटेलर पेमेंट इसको कब करता है, जब प्रोडक्ट इसके सेल हो जाते हैं। अप्रोक्सीमेटली रिटेलर तभी ही पेमेंट कर पाते हैं। प्रॉफिट का जो मार्जिन होता है वो wholesaler के पास ज्यादा नहीं होता, थोड़ा बहुत ही होता है, है ना। तो wholesaler कहीं ना कहीं फाइनेंशियली हेल्प प्रोड्यूसर को भी कर रहा है और फाइनेंशियली हेल्प रिटेलर को भी कर रहा है। क्यों? क्योंकि wholesaler प्रोड्यूसर को तो कैश पेमेंट कर देता है और जबकि इसको क्रेडिट में गुड्स अवेलेबल कराता है। रिटेलर इसको कुछ वक्त के बाद ही पेमेंट कर पाते हैं। अब हम बात करते हैं कि कुछ सर्विसेज या utility of the wholesaler. Wholesaler क्या यूटिलिटी या सर्विसेज प्रोवाइड करता है। सबसे पहले सर्विसेज टुवर्ड्स प्रोड्यूसर्स।
Wholesaler प्रोड्यूसर को क्या बेनिफिट्स अवेलेबल कराता है? पहली बात, ये प्रोड्यूसर को बताएगा, मैन्युफैक्चरर को बताएगा कि मार्केट के अंदर कौन से प्रोडक्ट की डिमांड है। जिस प्रोडक्ट की डिमांड है आप प्लीज वही मैन्युफैक्चरिंग कीजिए, क्योंकि कंज्यूमर यही मांग रहे हैं। तो ये सारी इंफॉर्मेशन क्या करता है, प्रोड्यूसर तक पहुंचाता है। दूसरी, ये ऐसे मिडल मैन का काम करता है। अब ये बंदा सीधा कंज्यूमर तक तो नहीं पहुंच सकता, ये रिटेलर तक भी सीधा नहीं पहुंच सकता, तो ये क्या करता है, wholesaler के थ्रू अपने प्रोडक्ट को सेल करता है। तो कहीं ना कहीं ये मिडल मैन का काम कर रहा है इसके और रिटेलर के बीच में। फिर बात आती है कि प्रोवाइडिंग फाइनेंशियल हेल्प। ये तो मैंने आपको पहले भी बता दिया कि ये फाइनेंशियली हेल्प इसको भी कर रहा है, इसको भी। Wholesaler इसको तो कैश पेमेंट करता है, जबकि इसको क्रेडिट में प्रोडक्ट अवेलेबल करा देता है। आगे बात आती है कि स्टोरेज फैसिलिटी। अब सोचकर देखिए, अगर इसने सारी काफी सारी प्रोडक्शन कर ली तो क्या इसके पास गोडाउन होते होंगे? नहीं, गोडाउन की फैसिलिटी ये प्रोवाइड करता है। काफी सारा प्रोडक्शन ये लोग कर लेते हैं, पर गोडाउन की फैसिलिटीज कौन प्रोवाइड कराता है? Wholesaler. Wholesaler काफी सारी क्वांटिटी में प्रोडक्ट खरीद लेता है और अपने गोडाउन्स में स्टोर कर लेता है, इसलिए स्टोरेज करने की फैसिलिटीज wholesaler अल्टीमेटली प्रोवाइड करता ही है। आगे है प्रोवाइडिंग डिस्ट्रीब्यूशन फैसिलिटीज। प्रोडक्ट को डिस्ट्रीब्यूट करने का काम कौन कर रहा है? ये कर रहा है। इसने काफी सारी क्वांटिटी में प्रोडक्ट उठाया, कभी इस रिटेलर को सेल कर रहा है, दूसरा रिटेलर, तीसरा रिटेलर, चौथा रिटेलर। मैंने आपको बताया था कि wholesaler के पास काफी सारे एजेंट और काफी सारे लोग काम करने वाले होते हैं जो इसके प्रोडक्ट्स की मार्केटिंग करते हैं, तो कहीं ना कहीं ये मेनू या डिस्ट्रीब्यूशन का काम भी करता है। फिर स्टेबलाइजिंग प्राइसेस, प्राइस को भी स्टेबल करके रखता है। कोरोना के टाइम में देख लीजिए, कोरोना के टाइम में क्या हुआ, फैक्ट्रीज बंद हो गई, प्रोडक्शन होना बंद हो गया, रिटेलर्स के पास पैसा नहीं है खरीदने के लिए, कंज्यूमर प्रोडक्ट की डिमांड कर रहा है। ध्यान से समझिएगा, यहां पर प्रोडक्शन नहीं हो रहा, कंज्यूमर को प्रोडक्ट चाहिए, रिटेलर के पास पैसा नहीं है, इसके पास गोडाउन में प्रोडक्ट रखा हुआ है, तो इन लोगों ने क्या किया था, प्रोडक्ट के प्राइसेस को स्टेबल करके रखा था, प्रोडक्ट के प्राइसेस मेंटेन करके रखे थे। कुछ जगहों पे गलत भी हुआ था, कालाबाजारी भी हुई थी, ब्लैक मार्केटिंग भी हुई थी, प्रोडक्ट काफी महंगे रेट पे भी बेचे गए थे, पर फिलहाल क्या होता है, wholesaler अप्रोक्सीमेटली क्या करता है, प्रोडक्ट के प्राइसेस को मेंटेन करके रखता है। फिर अचीविंग इकोनॉमी इन प्रोडक्शन, ये क्या करता है, बहुत हैवी क्वांटिटी में इसको ऑर्डर देता है। अगर ये इसको 10 प्रोडक्ट का ऑर्डर दे फिर इसको महंगा पड़ेगा। ये क्या करता है, काफी सारी क्वांटिटी में इसको ऑर्डर देता है। फिर बहुत ज्यादा क्वांटिटी में ऑर्डर आने की वजह से क्या करता है, ये प्रोडक्शन बहुत ज्यादा करते हैं। अब प्रोडक्शन जितना ज्यादा होगा, प्रोडक्ट का प्राइस पर यूनिट कॉस्ट उतनी कम होने वाली है। अब पर यूनिट कॉस्ट कम होगी तो इसका अल्टीमेटली बेनिफिट किसको मिलता है, कंज्यूमर को भी मिलता है। तो कहीं ना कहीं ये क्या करता है, मार्केट में से प्रोडक्ट की डिमांड पता करता है और उसी के अकॉर्डिंग या उससे भी ज्यादा प्रोडक्ट की डिमांड सामने मैन्युफैक्चरर के पास रखता है, जिससे प्रोडक्ट की कॉस्ट पर यूनिट कॉस्ट कम आती है।
अब हम बात करते हैं सर्विसेज टूवर्ड्स रिटेलर्स। ये जो wholesaler है रिटेलर्स को क्या सर्विसेज प्रोवाइड करता है। पहला बेनिफिट जो रिटेलर्स को मिलता है, easy supply of goods. Wholesaler के थ्रू रिटेलर्स को गुड्स की सप्लाई बहुत इजी मिल जाती है, क्योंकि रिटेलर सीधा यहाँ पर नहीं पहुँच सकता। मैन्युफैक्चरर रिटेलर को उधार भी नहीं दे सकता। उधार कौन प्रोवाइड कर सकता है? मैं wholesaler. तो wholesaler क्या करता है, रिटेलर्स को गुड्स अवेलेबल कराता है इजीली, फाइनेंशियल हेल्प भी देता है। मैंने आपको बताया था ये इसको कैश में पेमेंट नहीं लेता है। Wholesaler रिटेलर को हमेशा उधार बेचता है और रिटेलर बहुत टाइम के बाद wholesaler को पेमेंट करता है। फिर कंसल्टेंसी सर्विसेज, wholesaler क्या करता है, काफी सारी इसको सर्विसेज भी देता है, प्रोडक्ट के बारे में इंफॉर्मेशन देता है, प्रोडक्ट में ये खास बात है, प्रोडक्ट में ये है, प्रोडक्ट में वो है, सारी बातें रिटेलर्स को पहुंचाता है। रीजनेबल प्राइसेस, प्राइसेस भी जो रीजनेबल होते हैं, जो उचित रेट होता है, एग्जैक्ट जो अच्छे वाला रेट होता है उसी के अकॉर्डिंग देता है, रेट रिटेलर से कभी फालतू नहीं लेता है। आगे बेनिफिट्स ऑफ एडवर्टाइजमेंट, एडवर्टाइजमेंट के काम भी तो कौन करता है, wholesaler करता है। तो कहीं ना कहीं एडवर्टाइजमेंट्स के बेनिफिट भी इसको रिटेलर को मिल जाते हैं, क्योंकि रिटेलर को एडवर्टाइजमेंट नहीं करनी पड़ती। फिर इंफॉर्मेशन अबाउट न्यू प्रोडक्ट, नए नए प्रोडक्ट के बारे में wholesaler को पता होता है, तो ये क्या करता है, अपने एजेंट या ब्रोकर्स के थ्रू ये इंफॉर्मेशन, नए प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन किसके पास पहुंचाता है, रिटेलर्स के पास। तो रिटेलर्स को नए प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन भी मिलती रहती है। पैकिंग फैसिलिटीज, काफी सारी पैकिंग भी होती है प्रोडक्ट की, तो वो जो ऊपर की पैकिंग्स होती हैं काफी सारी, वो wholesaler के थ्रू ही होती हैं। तो ये बेनिफिट्स कहीं ना कहीं रिटेलर्स को अवेलेबल हो जाते हैं। अब हम बात करते हैं सर्विसेज टूवर्ड्स सोसाइटी, सोसाइटी को क्या बेनिफिट मिलता है। ये बात, एक बात तो मैंने आपको पहले भी बता दी, wholesaler क्या करेगा, काफी सारी क्वांटिटी के अंदर प्रोडक्ट का ऑर्डर देने वाला है, तो ये क्या करेगा, काफी सारी क्वांटिटी के अंदर प्रोडक्शन करने वाला है। प्रोडक्शन जितना ज्यादा होगा पर यूनिट कॉस्ट उतनी कम होने वाली है, तो पर यूनिट कॉस्ट कम होगी तो कहीं ना कहीं कंज्यूमर को, कहीं ना कहीं सोसाइटी को बेनिफिट होता ही है। प्रोडक्ट का रेट जो ज्यादा मिलने वाला था, अब wholesaler की वजह से वही प्रोडक्ट का प्राइस बहुत कम होने वाला है, तो सोसाइटी को भी बेनिफिट मिल जाता है। कंट्रोल ऑन मार्केट फ्लक्चुएशंस, ये मार्केट की फ्लक्चुएशंस को कंट्रोल करके रखता है, डिमांड और सप्लाई को मेंटेन करके रखता है, जिसका बेनिफिट अल्टीमेटली कंज्यूमर्स को, सोसाइटी को मिल ही जाता है। Easy availability of the goods, goods को इजी अवेलेबल कराता है, ये कंज्यूमर को गुड्स इजीली अवेलेबल कराता है। कैसे? रिटेलर्स के थ्रू। रिटेलर्स को प्रोडक्ट देता है और रिटेलर्स किसको? कंज्यूमर्स को। क्योंकि wholesaler क्या करता है, काफी सारे मैन्युफैक्चरर के, एक मैन्युफैक्चरर दो तीन चार पाँच पांच, काफी सारे अलग अलग मैन्युफैक्चरर से प्रोडक्ट इकट्ठा करके रखता है, इसको पहुंचाता है, उस आगे फिर कंज्यूमर को इजीली अवेलेबल हो जाता है।
सिलेक्शन की फैसिलिटी, अब इसके पास प्रोडक्ट काफी सारे हैं, अब कंज्यूमर को फैसिलिटी है, सोसाइटी को फैसिलिटी है, भाई जो सा प्रोडक्ट तुमने खरीदना है वो खरीद लो, किसी के ऊपर कोई दबाव नहीं बनाया जाता कि तुमको ये प्रोडक्ट खरीदना ही पड़ेगा। उनके पास, सोसाइटी के पास, कंज्यूमर के पास प्रोडक्ट को सिलेक्ट करने की फैसिलिटी होती है। बेनिफिट ऑफ एडवर्टाइजमेंट, अब wholesaler क्या करता है, एडवर्टाइजमेंट तो पहले से ही करा देता है, इसका बेनिफिट किसको मिलता है, अल्टीमेटली सोसाइटी को। सोसाइटी को प्रोडक्ट के बारे में पहले से इंफॉर्मेशन होती है, सोसाइटी को पहले से ही पता होता है क्या खरीदना है क्या नहीं खरीदना है, प्रोडक्ट का प्राइस कितना है, प्रोडक्ट का प्राइस कहीं हमसे गलत तो नहीं लिया जा रहा, तो सारी इंफॉर्मेशन कंज्यूमर को पहले से ही होती है। Removal of consumers complain, consumer की कभी-कभी कंप्लेन होती है, वो कंप्लेन किसके पास आती है, रिटेलर्स के पास, फिर कंप्लेन wholesaler के पास, फिर वो कंप्लेन आगे मैन्युफैक्चरर को दे देता है। तो कहीं ना कहीं सोसाइटी की जो कंप्लेन्स होती हैं, कंप्लेन्स को सोल्व करने का काम, कंप्लेन्स को खत्म करने का काम भी कौन करता है, wholesaler करता है। Next, possibility of the large scale production, ये भी मैंने आपको पहले बता दिया। सोसाइटी से काफी सारे प्रोडक्ट की डिमांड डिमांड आने वाली है, वो क्या करेगा, उस डिमांड के बारे में इंफॉर्मेशन किसको देगा, मैन्युफैक्चरर को देने वाला है। मैन्युफैक्चरर क्या करेगा, लार्ज स्केल में प्रोडक्शन करेगा। लार्ज स्केल पर प्रोडक्शन होगा तो प्रोडक्ट की क्वालिटी अच्छी होने वाली है, पर प्राइस कम होने वाले हैं, जिसका बेनिफिट अल्टीमेटली कंज्यूमर्स को, सोसाइटी को मिलने वाला है। तो ये था हमारा एक सिंपल सा चैप्टर जिसके अंदर हमने देखा wholesale trade या wholesaler का क्या Meaning है, क्या Features हैं, फिर ये क्या-क्या सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं। मिलूंगा मैं आपको नेक्स्ट चैप्टर में। यहां तक का वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।